हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज अपने किचन में बनाने जा रही हूँ सिर्फ चार सामान से घर के बहुत ही आसानी से केक, वो भी बिना किसी अवन के, बिना किसी चॉकलेट कंपाउंड के, ना ही मैं इसमें अंडों का यूज़ करूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने यहाँ पर इस तरह से केक टिन ले लिया, आप चाहे तो स्टील का कटोरा भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने बटर अच्छे से ग्रीस कर दिया है। यहाँ पर मैं घर के ही जो बचे हुए बिस्किट होते हैं बस उनका ही यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से पार्ले जी बिस्किट, मारीगोल्ड बिस्किट और इस तरह से चॉकलेट बिस्किट ले लिया है। इनका एक मिक्सी में फ़ाइन पाउडर बना लिया है। तो लगभग मैंने यहाँ पर 250 ग्राम बिस्किट के करीब यूज़ किया है, तो इसलिए मैं 250 एम एल दूध का यूज़ कर रही हूँ। अब दूध थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हम इसका एक अच्छा सा बैटर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा हमारा बैटर गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा हमारा बैटर पतला भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके बिस्किट कम मीठे हों तो आप टेस्ट कर सकते हैं, तो आप चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने शक्कर का यूज़ नहीं किया है। फ्रेंड्स, बहुत ही डिलीशियस है केक बनता है। देखिए हमारा बैटर जो है बिल्कुल बनकर रेडी है। तो हमारे दो इंग्रेडिएंट्स हो चुके हैं। पहले बिस्किट्स, आप कोई भी बिस्किट यूज़ कर सकते हैं, मैंने इसमें घर के ही बिस्किट यूज़ किए हैं। उसके बाद मैंने इसमें दूध, अब हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट है, यहाँ पर मैं इनो का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह बेकिंग पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पूरा इनो का एक पैकेट डालूँगी, मतलब हम 250 ग्राम बिस्किट्स के लिए 250 एम एल दूध और पूरा एक इनो का पैकेट डालकर उसके ऊपर थोड़ा सा दूध या पानी डालकर हम इसे अच्छे से एक्टिवेट कर लेंगे। अब इसे मिक्स कर देंगे, बस हल्के हल्के हाथों से मैं मिक्स कर देंगे, बहुत ज़्यादा इसे मिक्स नहीं करना है। तो इस तरह से जो हमारा ये बैटर है फ्रेंड्स बनकर रेडी है। अब जो हमने केक टिन को ग्रीस करके रखा था ना, अगर आपके पास बटर पेपर नहीं हो तो आप इस तरह से ऑयल या बटर लगाकर इसके ऊपर सूखा मैदा भी लगाकर छिड़क सकते हैं। तो बिना बटर पेपर के इस तरह से मैं बना रही हूँ, बिल्कुल घर के सामान से, कि आप भी इसे आसानी से घर पर बना लें। इस तरह से तीन से चार बार टैप कर लें कि इसमें जो भी एयर बबल्स हो वो सब बाहर निकल जाएंगे। तो चलिए चलते हैं बेक करने के प्रोसेस में। जैसे कि मैंने शुरू में बताया था, यहाँ पर हम कढ़ाई का यूज़ करेंगे, बिना अवन के बना रही हूँ। तो इस तरह से मैंने कढ़ाई को एक स्टैंड रखकर 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से प्री हीट कर लिया, अच्छे से गर्म कर लिया। बिना किसी नमक वगैरह कुछ भी हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। अब जो हमारा टिन था केक का बैटर, अब हम इसमें रख देंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पर बिल्कुल 30 मिनट के लिए बिल्कुल छोड़ देंगे। इसे हमें बिल्कुल भी चेक नहीं करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर 35 मिनट हो चुके हैं। मैं 35 मिनट के बाद आपको चेक करके दिखा रही हूँ। देखिए मैं एक टूथपिक की हेल्प से चेक करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल हमारी जो टूथपिक है वो सूखी निकली, मतलब कि हमारा जो बैटर है बहुत ही अच्छे से कुक हो गया, हमारा जो केक है बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। तो चलिए अब इसे ठंडा हो जाने देते हैं, दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। चलिए अब चल लेते हैं चॉकलेट गनाश बनाने के प्रोसेस में। तो मैं इसमें कोई भी डॉग कंपाउंड का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं नॉर्मल डेयरी मिल्क का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर दस रुपये वाली जो डेयरी मिल्क होती है, तीन डेयरी मिल्क्स डाल दिया, थोड़ा सा तीन से चार चम्मच दूध डाल दिया है। डबल बॉयल के प्रोसेस की हेल्प से हम चॉकलेट गनाश बनाएँगे। नीचे मैंने एक पतीली में थोड़ा पानी रख दिया है, बर्तन जो है पानी से टच नहीं होना चाहिए। अब हम इस तरह से चॉकलेट को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, हमारा गनाश रेडी है। बस इसमें एक चीज़ ज़रूर से डालें, मैं इसमें एक चम्मच बटर डाल रही हूँ। इससे बहुत अच्छी शाइन आती है, बहुत ही अच्छा कलर आता है। अगर आप चाहें तो इसमें Cocoa Powder का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल इसे सिंपल से डेयरी मिल्क चॉकलेट से ही बना रही हूँ। बटर को अच्छे से मेल्ट कर ले, बटर ज़रूर से डालें, बटर डालने से बहुत ही अच्छी गनाश में शाइन आएगी। चलिए चलते हैं अब अपने आगे के प्रोसेस में। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने चाकू की हेल्प से सबसे इनर कॉर्नर्स को उसके थोड़ा सा लगा लिया है। फिर उसके बाद से अब इसे पलट दिया, एक नीचे प्लेट रखकर हल्का सा टैप टैप करें, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। आप देख सकते हैं फ्रेंड कितनी आसानी से निकल गया ये, बिल्कुल भी नीचे ये जला हुआ नहीं है। तो पैंतीस से चालीस मिनट में आपका केक कढ़ाई में लो फ्लेम पर आसानी से अच्छे से बेक हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हमारा केक बना है। तो इस तरह से जो हमने गनाश बनाया था अब इसके ऊपर डाल देंगे। जब भी आप के, केक को सजाएं तो जो केक है आपका ठंडा होना चाहिए, केक गर्म नहीं होना चाहिए। अब जो मैंने बनाया था बस चम्मच की हेल्प से चॉकलेट को जो मेल्ट करके रखा था उसके ऊपर डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो इसे बिना चॉकलेट के भी इस ऐसे सजा सकते हैं या बीच से केक को भी अपने कट करके क्रीम वगैरह लगा के भी सजा सकते हैं। आप जैसे चाहें वैसे इसे सजा सकते हैं। तो यहाँ पर चॉकलेट, बटर, दूध और इनो की हेल्प से और घर के बिस्किट से हेल्प से मैंने बहुत ही टेस्टी सा डिलीशियस सा केक बनाया है। बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर सारा चॉकलेट गनाश लगा दिया। अब डेकोरेशन के लिए बिल्कुल ऑप्शनल है। आप मैंने यहाँ पर इस तरह से डेयरी मिल्क के शॉर्ट्स और इस तरह से स्प्रिंकल्स लिए हैं। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, आप अपनी मनपसंद चीज़ों से इसे सजा सकते हैं। तो मैंने इस तरह से डेयरी मिल्क के दस रुपये के पैकेट के शॉर्ट्स मिलते हैं उसे और इस तरह से ये कलरफुल स्प्रिंकल डालें, जिससे कि हमारा केक देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा, खाने में भी बहुत ही डिलीशियस लगेगा। तो फ्रेंड्स, घर के बहुत ही कम सामान से और घर पर आसानी से आप भी इस तरह से चॉकलेट केक बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को मेरे सब्सक्राइब कीजिएगा। अब हम इसे थोड़ा सा फ्रिज में भी रख देंगे कि फ्रिज में रखने से थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा तो अच्छे से सेट हो जाएगा।
तो इस तरह से इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रिज में भी ज़रूर रखें चॉकलेट को सेट होने के लिए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही मज़ेदार से बिस्किट का केक, वो भी बिना किसी अवन के, बिना किसी डार्क कंपाउंड चॉकलेट के और बिना किसी एग के हमने इसे आसानी से घर पर बनाया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में वीडियोस को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको कट करके भी लास्ट में दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हमारा केक बना है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मॉइस्ट हमारा केक बना है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। तो आप सभी का मेरी वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय.